नमस्ते छात्रों, मैं श्री गायकवाड़ आर्यल ज्ञान समृद्धि चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत। आज हम भाषा अध्ययन व्याकरण का अध्ययन करेंगे। आप इस वीडियो को बार बार देखें, अपने दोस्तों को शेयर करें और अगर आप पहली बार मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल ज्ञान समृद्धि दिशा को सब्सक्राइब करें।
छात्रों, आज हम भाषा अध्ययन व्याकरण का तीसरा स्वाध्याय इसका अभ्यास अध्ययन करेंगे। देखते हैं भाषा अध्ययन व्याकरण स्वाध्याय तीसरा। कृति पहली, अधोरेखांकित शब्दों के भेद लिखिए। शब्दों की जातियाँ कितनी होती हैं उसे कहते हैं शब्द भेद। वो आठ होते हैं: संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण अव्यय, संबंध सूचक अव्यय, समुच्चय बोधक अव्यय, विस्मयादि बोधक अव्यय। तो जो पहले तीन है, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, ये तीनों में से ये जो अधोरेखांकित शब्द किए हैं ये किस में आते हैं? ये अधोरेखांकित शब्द संज्ञा है या सर्वनाम है या विशेषण है, यह हमें पहचानना है और उसका भेद लिखना है। पहला वाक्य है, करामत अली इधर दो चार दिनों से अस्वस्थ था। करामत अली इसके नीचे क्या है? अधोरेखांकित किया गया है। दिनों इसके नीचे अधोरेखांकित किया गया है। तो छात्रों, आपको ये शब्द संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है, ये पहचानना है। करामत अली ये संज्ञा है। संज्ञा के पांच भेद होते हैं: व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, द्रव्यवाचक, समूहवाचक। इसमें से कौन सी है? करामत अली ये आदमी का विशेष नाम है, इसलिए करामत अली ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। दूसरा शब्द है उसमें दो रेखांकित दिनों, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, ये दिन विशेष दिन है, लेकिन दिन ये सबको मिलकर शब्द कौन सा है? दिन, इसलिए दिनों ये शब्द क्या है? जातिवाचक संज्ञा है। उसी तरह से दूसरा वाक्य है, उसका नाम उसने लक्ष्मी रखा था। उसका नाम उसने लक्ष्मी रखा था। नाम जो शब्द है वो किस में आता है? नाम विशेष किसी का नाम नहीं है, नामों के लिए विशेष नाम है, कौन सा नाम? तो ये नाम कॉमन नाउन है, इसलिए वो जातिवाचक संज्ञा है। लक्ष्मी ये विशेष नाम है ना, इसलिए लक्ष्मी जो शब्द है वो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। अगला वाक्य है, दूध बेचना ज्ञान सिंह का धंधा नहीं था। दूध ये शब्द है, ज्ञान सिंह ये शब्द है, धंधा नहीं था। ये तीन शब्द इस वाक्य में, दूध, ज्ञान सिंह और धंधा। दूध जो है पतला होता है, उसे गिनने के लिए माप चाहिए, तौलने के, इसलिए दूध शब्द द्रव्यवाचक संज्ञा है। जिन्हें गिनने तौलने के लिए माप की जरूरत होती है वो द्रव्यवाचक या पदार्थवाचक संज्ञा होते हैं। दूसरा है ज्ञान सिंह, ये विशेष व्यक्ति का नाम है, इसलिए वो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। धंधा, कौन सा धंधा? मोटर गाड़ी का है या सब्जी का है या कौन सा है? बहुत सारे व्यापार व्यवसाय को धंधा शब्द है, इसलिए धंधा ये क्या है? कॉमन नाउन है। धंधा ये जातिवाचक संज्ञा हो गए। <clears throat> अगला जो वाक्य है चौथा, भला इससे बड़ी खुशनसीबी मेरे लिए और क्या हो सकती है? खुशनसीबी, खुशनसीबी मेरे लिए और क्या हो सकती है? खुशनसीबी, खुशनसीबी, मेरी किस्मत अच्छी। इसके लिए ये जो भाव है ना, खुशनसीबी क्या होती है, हम उसको छू नहीं सकते, स्पर्श नहीं कर सकते। खुशनसीबी क्या होती है, उसे आंखों से नहीं देख सकते, इसलिए जिसे हम छू नहीं सकते, स्पर्श नहीं कर सकते, आंखों से देख नहीं सकते, लेकिन उसका आभास जरूर हमें होता है, वो होता है भाववाचक संज्ञा का शब्द। कृति क्रमांक दूसरी, निम्नलिखित अव्यय शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। यहां अव्ययों के शब्द दिए हैं। अव्यय किसे कहते हैं? जिन शब्दों पर लिंग वचन कारक का कोई परिवर्तन, <clears throat> कोई परिणाम नहीं होता, उसे कहते हैं अव्यय। वो अविकारी शब्द होते हैं, विकारी नहीं। अविकारी मतलब जिसमें बदलाव नहीं आता वो। अव्यय के चार भेद है, आपको पता है, क्रिया विशेषण अव्यय, संबंध सूचक अव्यय, समुच्चय बोधक अव्यय, विस्मयादि बोधक अव्यय। तो ये पहला शब्द है अच्छा, आपको वाक्य में प्रयोग करना है। ऐसा वाक्य बनाइए, उस वाक्य में अच्छा ये शब्द शुरू में आए, तो ये इसके आगे इस अच्छा शब्द के साथ विस्मय बोधक चिन्ह है, इसलिए वो विस्मयादि बोधक अव्यय का ही वाक्य बने। इसलिए वाक्य कैसा होगा? अच्छा अब तुम यही रहोगे हमारे साथ। अच्छा, इसके नीचे अधोरेखांकित करना है। दूसरा शब्द है अथवा। अथवा ये भी अव्यय है, <clears throat> अव्यय शब्द है। पढ़ाई करो अथवा फौरन सो जाओ। पढ़ाई करो अथवा फौरन सो जाओ। अथवा ये करो या वो करो, अथवा ये क्या है?
अव्यय शब्द है। अगला शब्द है के बगल, मतलब के पास, के नजदीक, के बगल। कार्यालय के बगल में बस स्टॉप है, के बगल, ये अव्यय शब्द है। बाई, बाई ये जो शब्द हैं ये आ, स्वर की ई मात्रा दी है, वो नहीं चाहिए थी यहाँ पर, यहाँ ये यज्ञ की मात्रा चाहिए थी। <clears throat> ठीक है, बाई, बाई यानी हमारी आ, जैसे दाई बाई होती है ना, उस तरह से। तुम्हारे बाई और एक परछाई है, बाई और एक परछाई है। बाई शब्द क्या है? अव्यय शब्द है। कृति तीसरी, निम्नलिखित वाक्यों का सूचना के अनुसार काल परिवर्तन कीजिए। पहला वाक्य है, पेड़ को काट दिया गया है, पेड़ को काट दिया गया है। इस वाक्य को पूर्ण भूतकाल में परिवर्तन करना है, जो कोष्टक में सूचना है उसके अनुसार उसे परिवर्तन करना है। पेड़ को काट दिया गया, पूर्ण भूतकाल करना है। मैंने आपको बताया था, पूर्ण वर्तमान काल हो, पूर्ण भूतकाल हो या पूर्ण भविष्य काल हो, इन पूर्ण काल में कर्ता को कभी-कभी ने प्रत्यय लगता है। वर्तमान काल है तो वाक्य के अंत में है हूं होता है, उसके पहले जो शब्द होता है उसका अंतिम वर्ण या, ई, ए, ई, की, दी ऐसे होते हैं। भूतकाल है पूर्ण भूतकाल तो उसके अंत में कर्ता को ने प्रत्यय लगता है कभी-कभी, और अंत में था, थी, थे होता है। उसके पहले जो शब्द होता है उसका अंतिम वर्ण होता है या, ई, ए, ई ऐसे। जो पूर्ण भविष्य काल हो तो पूर्ण भविष्य काल में अंत में गा, गी, गे होगा, उसके पहले या, ई, ये होगा, ये ध्यान रहे। तो देखते हैं, पेड़ को काट दिया गया, पूर्ण भूतकाल करना है, पेड़ को काट दिया गया था, इतना ही लिखना है। यहां गया शब्द या, ई, ए आया है, अंत में था, थी, थे में से एक आया है। अगला वाक्य, कुर्सी टूटी है, सामान्य भविष्यकाल करना है। सामान्य भविष्यकाल, सामान्य भविष्यकाल में क्या होता है, अंत में जो क्रिया होती है उसे गा, गी, गे प्रत्यय लगता है। कुर्सी टूटेगी, बस हो गया वाक्य, आसान। तीसरा वाक्य, राम ने नई बोतल खरीदी, राम ने नई बोतल खरीदी, पूर्ण वर्तमान काल करना है, या करता है करता राम, और राम को ने प्रत्यय लगा है, और अंत में जो खरीदी ई, ई की मात्रा आई है, मतलब अंत में खाली है लिखना है। वाक्य कैसा होगा, राम ने नई बोतल खरीदी है, है लगा दिया, वाक्य पूर्ण वर्तमान काल का हो गया। चौथा वाक्य है, किताब के पन्ने फटे हैं, पूर्ण भविष्य काल, पूर्ण भविष्य काल, किताब के पन्ने फट चुके होंगे। जब मैं आज किताब तुम्हारे हाथ में दे रहा हूं तो मैं एक महीने के बाद देखूंगा ना, तुम अच्छी उसकी रखवाली नहीं करते, ध्यान नहीं देते, तो मुझे लगता है एक महीने के बाद तो तुम्हारे किताब के पन्ने फट चुके होंगे। ऐसा इस तरह से ये वाक्य है, किताब के पन्ने फट चुके होंगे। आने वाले भविष्य में आज जो अच्छी किताब तुम्हारे पास है, आने वाले भविष्य में उसके पन्ने फट चुके होंगे, ऐसा दिखा देगा। कृति चौथी है, निम्नलिखित शब्दों का संधि विच्छेद कीजिए और भेद लिखिए। संधि के भेद तीन हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। स्वर संधि में दो शब्द होते हैं, पहला और दूसरा। दोनों के पहले शब्द का अंतिम वर्ण स्वर है, दूसरे शब्द का आरंभिक वर्ण स्वर है। स्वर स्वर आए तो समझ लीजिए स्वर संधि है। दूसरा भेद है व्यंजन संधि। व्यंजन संधि में व्यंजन व्यंजन आए तो व्यंजन संधि, व्यंजन और स्वर आए तो व्यंजन संधि, स्वर और व्यंजन आए तो व्यंजन संधि। और तीसरा भेद जो है विसर्ग संधि। अगर शब्द में उपविराम चिन्ह या विसर्ग चिन्ह आता है तो विसर्ग संधि होती है। देखते हैं एक एक शब्द का शब्द विच्छेद, <clears throat> संधि विच्छेद। उपेक्षा, उप, उप, यहां पर जो प शब्द हैं वो पूरा प है, पूर्ण प है। जो भी वर्ण होता है क ख ग घ, समझ लीजिए इसके साथ अ की मात्रा है, अ की मात्रा है। प कैसा बनता है? प हलंत प धन अ बराबर प। प के साथ क्या है? अ है। अ क्या है? स्वर है। दूसरा शब्द कौन था? ईशा। ईशा, इच्छा, इच्छा, इच्छा में जो ई शब्द है वो क्या है? क्या है वो? ई शब्द स्वर है। पहले उप शब्द में अ स्वर है, दूसरे शब्द में ई स्वर है, और स्वर स्वर जब आते हैं तो स्वर संधि होती है। दूसरा शब्द है तल्लीन। कौन सा है? तल्लीन। तल्लीन शब्द बनता है तत्, तत्। पहला त पूरा है, दूसरा त हलंत है। हलंत का मतलब उसके साथ अ नहीं लगा हुआ है। तो ये क्या है? व्यंजन है। अगला शब्द लीन, ल ये क्या है? व्यंजन है। व्यंजन व्यंजन आए तो व्यंजन संधि होती है। तीसरा शब्द है अन्याय। अन्याय, अन्य, अन्य जो य है ना, यहां य, ये जो ये है उस य को अ, अ की मात्रा लगी हुई है। दूसरा जो अन्य है उसका पहला आरंभिक वर्ण क्या है? अ।
और पहले शब्द का अ, अ और अ क्या हो गए? स्वर, दोनों भी स्वर, स्वर स्वर आए तो स्वर संधि। अंतिम चौथा शब्द है दुर्गति। जो रफार का र होता है ना ऊपरी, तो वो जो रफार का र होता है उसका विसर्ग चिन्ह हो जाता है। दु विसर्ग चिन्ह धन गति, मतलब ये विसर्ग चिन्ह आया है तो ये विसर्ग संधि। कृति क्रमांक पांच, रचना की दृष्टि से निम्नलिखित वाक्यों के भेद लिखिए। गाय ने दूध देना बंद कर दिया है, वो बूढ़ी हो गई है। गाय ने दूध देना बंद कर दिया है, वो बूढ़ी हो गई, यहां पर कारण दिया है। ये एक जो वाक्य है, दो वाक्य एक जगह पर आए हैं और दोनों ने मिलकर एक स्वतंत्र अर्थ निर्माण किया है, तो ये संयुक्त वाक्य हैं। रचना की दृष्टि से तीन भेद होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य। ध्यान रहे, मैं बार बार हर स्वाध्याय में आपको बताते रहता हूं, अब ध्यान रहे। यहां पर दूसरा वाक्य है, लक्ष्मी शांत खड़ी अपने जख्मों पर तेल लगवाती रही। लक्ष्मी शांत खड़ी अपने जख्मों पर तेल लगवाती रही। जिस वाक्य में एक विधेय और एक उद्देश्य होता है वो होता है सरल वाक्य। इस वाक्य में एक ही विधेय और एक ही उद्देश्य है, इसलिए वो सरल वाक्य है। तीसरा वाक्य, मां बेटे को ये देखकर आश्चर्य हुआ कि लक्ष्मी एक डेढ़ घंटे बाद ही घर के सामने खड़ी थी। मां बेटे को ये देखकर आश्चर्य हुआ कि, क्या आश्चर्य हुआ पता नहीं, अभी कुछ तो भी अधूरा वाक्य है, मतलब इस वाक्य का अर्थ दूसरे वाक्य पर अवलंबित है। लक्ष्मी एक डेढ़ घंटे के बाद घर के सामने खड़ी थी, इसका अर्थ पूरा स्पष्ट नहीं होता, इसका अर्थ भी पहले वाक्य पर आधारित है। मतलब दो वाक्य मिश्र होकर, मिक्स होकर हमें अर्थ साबित कर रहे हैं, इसलिए क्या है, मिश्र वाक्य है। चौथा वाक्य, गाय को सानी देकर करामत अली उसकी पेट देखने लगा। गाय को सानी देकर करामत अली उसकी पीठ देखने लगा। इस वाक्य में एक ही उद्देश्य और एक ही <clears throat> उद्देश्य और एक ही विधेय है, इसलिए ये सरल वाक्य है। कृति छठी, निम्नलिखित वाक्यों में अधोरेखांकित शब्द समूह के लिए कोष्टक में दिए गए मुहावरों में से उचित मुहावरों का चयन कर वाक्य फिर से लिखिए। देखो, मुहावरे के दो प्रकार या दो भेद है, दो ढंग से आपको ये प्रश्न पूछा जा सकता है। एक यहां पर जो बताया ऐसा, कोष्टक में आपको मुहावरे दिए जाएंगे, नीचे दिए जाएंगे, उन वाक्यों में ऊपर के कोष्टक में दिए हुए मुहावरों का अर्थ होगा। आपको खाली वो कौन से वाक्य का कौन सा मुहावरा है, कौन से वाक्य में कौन सा अर्थ आया है, उसका मुहावरा कौन सा है, यह आपको चुनकर उसकी जगह लिखना है। ये हो गया एक भेद। दूसरा भेद कौन सा है कि आपको मुहावरा दिया जाता है और कहते हैं कि अधोरेखा निम्नलिखित दिए हुए मुहावरों का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। वो दूसरा भेद। देखते हैं यहां पर कोष्टक में दिए हुए कौन से है, कोरा जवाब देना मतलब साफ इनकार कर देना, मना कर देना। गला भर आना मतलब आवाज आना या रुआसी होना। तैश में आना मतलब आवेश में आना। मुंह मारना, जल्दी जल्दी खाने के लिए उतावला होना। ऐसे अर्थ है। आपको जब पाठ का वीडियो देखते हो तब ये ध्यान रखना है इसके लिए क्या कहते हैं, और आपको पढ़ना भी है। देखते हैं पहला वाक्य, आवेश में आकर मनोज ने दौड़ में प्रथम आने की चुनौती स्वीकार कर ली। आवेश में आकर, आवेश का मतलब ऊपर के मुहावरे में कौन सा है, कोरा जवाब देना है क्या? नहीं। गला भराना है क्या? नहीं। तैश में आना, हाँ तैश में आना के लिए आवेश में आकर ये शब्द है, इसलिए आवेश में आकर निकाल देना है और आपको लिखना है तैश में आकर मनोज ने दौड़ में प्रथम आने की चुनौती स्वीकार कर ली। दूसरा वाक्य, कई दिनों से भूखा कुत्ता रोटी देखते ही जल्दी जल्दी खाने लगा। मतलब एक तो तैश में आना कट गया, अब बचे तीन, कोरा जवाब देना, गला भराना और मुंह मारना। कोरा जवाब देने का मतलब तो वो नहीं हो सकता, गला भराने का वो नहीं हो सकता, मुंह मारना। कई दिनों से भूखा कुत्ता रोटी देखते ही मुंह मारने लगा, आपको उसे अधोरेखांकित भी करना है। तीसरा वाक्य, मदन नौकरी के लिए बड़ी आशा लेकर गया था, परंतु मालिक ने उसे साफ मना कर दिया, मतलब कोरा जवाब दे दिया। यहां पर वाक्य कैसा होगा? <clears throat> मदन ने मदन नौकरी के लिए बड़ी आशा लेकर गया था, परंतु मालिक ने उसे कोरा जवाब दे दिया, मतलब बगैर सोचे तुरंत कह दिया नहीं, उसे कहते साफ मना कर देना। चौथा वाक्य है, शादी के बाद पुत्री की विदाई करते समय परिवार वालों की आवाज भर आई। अब यहाँ चार परि दिए थे, चार में से तीन तो हमने उसका उपयोग कर लिया है, प्रयोग कर लिया है, अब बचा एक ही है, तो क्या होगा? गला भराना। बस वही, शादी के बाद पुत्री की विदाई करते समय परिवार वालों का गला भर आया। ये हो गए मुहावरे चुनकर उसकी जगहों पर लिखना अर्थ पर। कृति सातवीं, निम्नलिखित वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। पहला वाक्य, तुम्हार उदार नहीं हो सकता है। यहां तुम्हार की जगह तुम्हारा, उदार, उद्धार, द हलन द लिखना है, ये दो दुरुस्ती उसमें करनी है और वाक्य लिखना है। दूसरा वाक्य, बहुत मशक्कत के बाद ये काम पूरा हुआ है। इस वाक्य में दो त्रुटियां हैं, दो गलतियां हैं, उसे दुरुस्त करना है। पहली है मशक्कत, तो ये जो है श, स नहीं होना है, श होना है। शव का श, शमुर का श, वो लिखना है यहां पर, ठीक है। दूसरा है पूरा, पूरा का जो उ की मात्रा है वो दूसरा मतलब दीर्घ उ होना जरूरी है। तीसरा वाक्य, तकदीर में जो होगा वही होगा। तकदीर शब्द जो है उसकी दी की मात्रा दीर्घ मात्रा चाहिए। में जो शब्द है उस पर बिंदी लगानी है, आपको अनुसार देना है, बाकी वाक्य जैसा वैसा। चौथा वाक्य है चश्मदीदों को बुलाया गया। चश्मदीदो, यहां हलंत श चाहिए लिखा है। द की जो मात्रा है, पहले द की, दो द है यहां पर, पहले द की जो मात्रा है ई की, ओ दीर्घ मात्रा, दी ई की दीर्घ मात्रा, और बुलाया ब का जो उ मतलब पहले दूसरे उ मतलब उसे कहते हैं दीर्घ उ लिखा हुआ है वहां पर, तो हमें ह्रस्व लिखना है। कृति आठवीं, निम्नलिखित वाक्यों में से सहायक क्रिया खोजकर मतलब पहचान कर, छाट कर लिखे, ऐसा पूछा जा सकता है। पहला वाक्य, एक व्यक्ति उसी <clears throat> रस्सी को हाथ में थामे कहने लगा। जिस वाक्य में दो क्रिया होती है वो संयुक्त क्रिया कहा जाता है उसे। पहली मुख्य क्रिया होती है, दूसरी सहायक क्रिया होती है। सबसे आसान अगर प्रश्न होता हिंदी में तो सहायक क्रिया ढूंढ कर लिखना, पहचान कर लिखना। तो यहां कहने लगा, क्रिया कैसे कहते हैं? जिसे ना प्रति लगता है उसे। खाना पीना, रोना धोना, बैठना सोना जागना, कहना लगना, दो क्रिया हैं। पहली मुख्य है, दूसरी सहायक है। फिर लगा, आपको उत्तर क्या लिखना है? लगा, कोष्टक में लगना। दूसरा वाक्य, रमजानी चुप खड़ी आगंतुक की बातें सुनती रही। सुनती सुनना, रही रहना, दोनों मिलकर संयुक्त क्रिया। सुनती ये मुख्य क्रिया, रही ये सहायक क्रिया। आपको लिखना है जवाब खाली रही, कोष्टक में लिखना है रहना। तीसरा वाक्य, वो लक्ष्मी को सड़क पर ले आया। वह लक्ष्मी को सड़क पर ले आया। ले लेना, आया आना। ले ये मुख्य क्रिया है, आया ये सहायक क्रिया। आपको लिखना है आया, कोष्टक में आना। चौथा वाक्य, करामत अली का गला भर गया। भरना, गया मतलब जाना, यहां भर ये मुख्य क्रिया है, गया ये सहायक क्रिया है। आपको जवाब लिखना है गया और कोष्टक में जाना।
निम्नलिखित क्रियाओं के प्रथम तथा द्वितीय रूप लिखिए। <clears throat> प्रथम तथा द्वितीय रूप लिखिए। देना क्रिया, देने क्रिया न बोला है, लेकिन किसी ने कहा अरे भैया दे दो उसे, तो हम देने क्रिया करते हैं ना किसी के कहने पर। लेकिन तीसरे ने बताया, दूसरे ने हमें बताया, तो क्रिया कैसे? देना, दिलाना, दिलवाना, सुनना, सुनाना, सुनवाना, ऐसे होता है। इस तरह से भागना, भगाना, भगवाना, खाना, खिलाना, खिलवाना, <clears throat> दौड़ना, दौड़ाना, दौड़वाना, इस तरह से आपको वाक्य में प्रथम तथा द्वितीय रूप लिखने हैं। यहां मैं आपको समझाना चाहता हूं। <clears throat> जैसे सुमन सेब खाती है, उसे कोई कहता है क्या खाओ करके? नहीं, सुमन सेब खाती है, खाने की क्रिया हो रही है, खाती, खाना एक क्रिया। लेकिन मां सुमन को सेब खिलाती है, मां ने सुमन को सेब खाने के लिए कहा, मां के जरिए खिलाया गया, उसे खिलाती, ये क्या हो गया? प्रथम प्रेरणार्थ क्रिया। मां नौकरानी द्वारा सुमन को सेब खिलवाती हैं, मां ने दूसरों को मतलब नौकरानी को प्रेरणा दी उसे सेब खिलाओ, फिर इसलिए खाना, खिलाना, खिलवाना, ये हो गए उसके रूप। देखते हैं अगली कृति, द, कृति क्रमांक 10। निम्नलिखित वाक्य जो हैं उनके कारक पहचान कर उसके भेद लिखने हैं। यहां पर आपको वाक्य दिए हैं, सुरेश ने चोरी की। कारक के 8 भेद हैं, कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक। यहां आपको लिखना है कारक पहचान कर उसका भेद। सुरेश ने चोरी की, जब कर्ता को ने प्रत्यय लगता है तो कर्ता कारक होता है। विजय के द्वारा यह पार्सल पहुंचाया गया। पार्सल पहुंचाने के लिए किसकी मदद ली गई है? कौन सा साधन इस्तेमाल किया? विजय का। इसलिए जो हथियार है काम करने का, कार्य करने का, उसे कहते हैं करण कारक। इसलिए के द्वारा ये जो है करण कारक। तीसरा वाक्य है अंजू ने, अंजू में बहुत दोष है। अंजू में बहुत दोष है, में अधिकरण कारक। किसमें है दोष, किसमें है, मतलब आधार किसका मिला दोष को? अंजू का। जहां आधार होता है वो अधिकरण कारक होता है। अरे तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अरे, ये संबोधन कारक है। किसी को जब पुकारा जाता है, जिस शब्द के द्वारा किसी को पुकारा जाता है, उसे संबोधन कारक कहते हैं। यहाँ छात्रों, ये स्वाध्याय क्रमांक तीसरा समाप्त होता है। छात्रों, ये वीडियो आप बार बार देखें, आपने कक्षा के आपके जो दोस्त है, मित्र है, उसे शेयर करें, इस वीडियो को लाइक करें। और हाँ, अगर आप मेरी इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो ज्ञान समृद्धिशाही चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।